दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल पे। मैं रोहित आप सभी के साथ। मार्केट में कैसी आपको ओपनिंग देखने को मिल सकती है, कहां पे बाइंग या कहां पे सेलिंग करना चाहिए, उसके पीछे का क्या लॉजिक है, सब कुछ जानेंगे हम इसी वीडियो में। तो वीडियो को बिल्कुल पूरा देखते रहिए, चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और देखिए अब मैंने आप सभी के सामने इस जगह निफ्टी का चार्ट ओपन किया है। निफ्टी के चार्ट को अगर आप बिल्कुल ध्यान से देखोगे तो काफ़ी अच्छे पैटर्न आपको बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। और सबसे बड़ी बात देखिए, जो पैटर्न में देखिए आपको मूव दिखाई देते हैं, वो मूव के बारे में मैं आपको इस जगह Telegram चैनल पे बता देता हूँ। और यहाँ पे देखिए जो पैटर्न आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है जी, देखिए मैंने आपको थ्री आवर्स का जो पैटर्न सेंड किया था, उसके बाद अगर आपने देखा तो काफ़ी अच्छी गिरावट आपको देखने को मिली। और उसी पैटर्न से अगर आप देखो तो यहाँ पर जो मैंने कॉल दिए थे, ठीक है, इसको आप सब्सक्राइब कर सकते हो, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अब देखिए सबसे पहले हम समझते हैं कि मार्केट में देखिए ऊपर के लेवल से, यानी इस वाले जो टॉप से अगर आप देखोगे तो ये टॉप को अगर मैं मैच करूँ तो यहाँ पे आपको क्या दिखाई देने को मिल जाता है कि भाई मार्केट अपने हाई को क्रॉस नहीं कर पा रहा है। देखिए जो इसका हाई था उस हाई को क्रॉस नहीं कर पा रहा है। और यहाँ पे अगर देखिए मैं नीचे की साइड अगर मैं बात करूँ तो जो नीचे का इसका जो लो था वो इस इस जगह देखिए आपको देखने को मिल जाता है नीचे की साइड का लो। तो यानी अगर मैं बात करूँ तो ऊपर की साइड हम इसमें देखिए लिखना चाहेंगे अट्ठारह हज़ार छः सौ चार का देखिए इसका हाई था, उस हाई के देखिए ऊपर नहीं जा पा रहा था। जबकि अगर मैं बात करूँ इसने जो अभी हाल ही में हाई मारा था वो कहीं ना कहीं अट्ठारह हज़ार तीन सौ पचास के समथिंग का हाई मारा था। यानी अगर मैं बात करूँ तो कम से कम देखिए इसमें अभी भी आपको जो डिफरेंस देखने को मिला वो 250 पॉइंटों का डिफरेंस देखने को मिला इस हाई से, ठीक है। फिर वहाँ से अगर आप देखोगे तो कंटिन्यू उसमें देखिए तीन दिन आपको गिरावट देखने को मिली, जो कि मैंने आपको बताया था। क्यों बताया था, इसका एक रीज़न था, क्योंकि अगर आप देखोगे इसमें जो वॉल्यूम आपको दिखाई दे रहे हैं, देखिए जो वॉल्यूम आपको दिखाई दे रहे हैं इस वॉल्यूम तक देखिए यहाँ तक काफ़ी अच्छा था, लेकिन उसके बाद अगर आपने देखा तो ये वॉल्यूम जो थे उसमें करेक्शन आपको दिखाई दे रहा था और उस पूरा करेक्शन का इफेक्ट आपको देखिए चार्ट पे देखने को मिला। और यहाँ पे देखिए एक अच्छा वॉल्यूम अब आपको आज के दिन बनते हुए दिखाई दे रहा है। देखिए इसमें दो चीज़ें आपको दिखाई देगी कि सबसे पहले तो जो कैंडल बना है वो कैंडल देखिए डोजी कैंडल है, यानी जो डोजी कैंडल आपको ये बताने की कोशिश कर रही है कि भाई जो नीचे ज़रूर गया है, उस नीचे जाने के बाद इसमें एक बाउंस बैक देखने को मिला और उस बाउंस बैक के बाद इसने इसी जगह आपकी क्लोजिंग दी, यानी आपकी इस जगह ओपनिंग आपको देखने को मिली, इस जगह इसने लो मारा और लो मारने के बाद इस जगह इसकी क्लोजिंग आपको देखने को मिली। तो यानी इसकी जो क्लोजिंग हुई है वो इस जगह सत्रह हज़ार छः सौ सत्रह की आपको क्लोजिंग देखने को मिल जाती है।
और आप सभी को याद होगा कि मैंने आपसे एक बात बोला था कि आपका जो वाला जो सपोर्ट है वो सपोर्ट भी आपको इसी लेवल पे देखने को मिलेगा, जो कि हमारा था सत्रह हज़ार छः सौ का सपोर्ट। आप सभी को याद होगा मैंने आपको पहले भी वीडियो में बताया था। देखिए मैं आपको बताना चाहूँगा, उस वीडियो में हमने बात की थी कि भाई अगर मार्केट में गिरावट आनी है तो इसी के आसपास आएगी और यही आपका एक सपोर्ट का काम करेगा। इंटरडे में मैंने जो इसमें सपोर्ट बताया था वो सत्रह हज़ार पाँच सौ का सपोर्ट बताया था और उस पर देखिए काफ़ी अच्छा सपोर्ट लिया। मैंने बोला भी था कि अगर मार्केट में गिरावट आती है तो इस सपोर्ट पे आप सीई बाइंग कर सकते हो। आप मुझे कमेंट के अंदर बताइए कि मैंने ये बात बोला था कि नहीं बोला था। देखिए आप सभी को सब कुछ पता है, ठीक है, मैं अपने अपने हिसाब से नहीं बोलूँगा, आप सभी को सब कुछ पता है। और अगर मैंने ऐसा बोला था तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए। देखिए वीडियो को शेयर किया करो, बिल्कुल पूरा देखा करो, क्योंकि जो नॉलेज मैं आपको दे रहा हूँ वो नेक्स्ट लेवल का है। अब यहाँ पे देखिए एक चीज़ मैं आप यहाँ पे मैंने आपको समझाया। अब मैं चलिए इस जगह निफ्टी का चार्ट ओपन करते हैं। इस जगह अपन निफ्टी का चार्ट इस जगह मैं लगा लेता हूँ। ये निफ्टी का चार्ट मैंने ओपन किया, ये देखिए ये आपका ये पूरे पैटर्न मैं उस जगह बना के गया था, आप सभी को याद होगा, आप सभी को याद है तो ज़रूर मैं कमेंट में आप मुझे बताइए, जिससे लोगों को पता चले कि हाँ भाई जो नॉलेज आपको दिया जाता है वो नेक्स्ट लेवल का है। बात कर लेते हैं कि मार्केट में कैसे काम करना चाहिए आपको। तो उससे पहले देखिए मैं आपको बता देता हूँ कि रिस्क को कैसे मैनेज किया जाता है। देखिए मार्केट देखिए आपके हिसाब से भी नहीं चलता, मार्केट मेरे हिसाब से भी नहीं चलता। हमने देखा कि भाई मार्केट में इस जगह सत्रह छः सौ का आपका ये सपोर्ट था और जो कि देखिए मार्केट ने काफ़ी बार इस जगह सपोर्ट लिया भी था, इससे पहले भी देखिए सत्रह छः सौ पे ही लिया था। लेकिन उसके बाद भी मैंने इस जगह आपको सत्रह छः सौ नहीं, मैंने आपको बोला सत्रह पाँच सौ, जबकि मैंने आपको बोला कि सौ पॉइंट आप नीचे बाइंग कीजिए इस जगह सीई को। सौ पॉइंट नीचे क्यों बोला? क्योंकि मार्केट देखिए इस जगह एक जब गिरावट के मूवमेंट पे आता है ना तो वो थोड़ा ज़्यादा गिरावट देता है, ऐसा नहीं है कि वो उसी प्राइस पर रुकेगा। और फिर वहाँ पे आपका क्या हो जाता है, एसएल हिट हो जाता है, और एसएल हिट होता है तो आपको क्या देखने को मिलता है, लॉस देखने को मिलता है। तो हमने इस जगह क्या किया कि भाई हमारा कितना एसएल होता है, बीस से लेके पच्चीस पॉइंट। आप सभी को पता है हमारे बहुत छोटे एसएल होते हैं। और उसके बाद अगर आप देखोगे तो हमको कितना पॉइंट मिला इस जगह, एक सौ पचास पॉइंट हमको देखिए इस जगह देखने को मिला, क्योंकि मार्केट ने नीचे के लेवल से कितना बाउंस बैक दिया था, इस जगह सत्रह हज़ार छः सौ पचास के समथिंग का देखिए बाउंस बैक दिया था। और हमने कहाँ पे बाइंग करने के लिए राय दी थी, सत्रह पाँच सौ पे। अब देखिए अब हमको कैसे काम करना है कि अब जो हमारा रजिस्टेंस है वो रजिस्टेंस क्या है, जे वाला रजिस्टेंस है, क्योंकि मार्केट देखिए इसी के आसपास देखिए अटकता हुआ दिखाई दे रहा है, जो कि सत्तर हज़ार सात सौ पे। यहाँ पे अगर आप देखो सत्तर हज़ार सात सौ, इसके पास भी अगर मैं देखूं तो सत्तर हज़ार सात सौ ये आपका क्या बन चुका है, रजिस्टेंस बन चुका है। और यहाँ पे भी अगर मैं बात करूँ तो ये भी सत्रह सात सौ के ऊपर नहीं जा पा रहा है। तो ये तीनों लेवल पे अगर आप देखोगे तो सत्रह सात सौ के ऊपर नहीं जा रहा है। हम क्या काम कर सकते हैं, इस जगह मैं आपको दिखाना चाहूँगा। सबसे पहली कंडीशन देखिए, पहली कंडीशन हम क्या काम कर सकते हैं कि अगर मार्केट आपका सत्रह सात सौ के आसपास ओपन हो जाता है, देखिए मार्केट एक गैप देके ऊपर की साइड ओपन हो जाता है, तो हम उस जगह क्या करेंगे, हम देखिए इस जगह सीई बाइंग नहीं करेंगे। हम क्या करेंगे, सीई बाइंग नहीं करेंगे, हम वेट करेंगे। उसके बाद मार्केट आपका सत्रह सात सौ के आसपास ओपन हुआ, वहाँ पे थोड़ा कंसोलेट किया, कंसोलेट करने के बाद फिर एक नीचे डाउनफॉल दिया इसने, तो हम उस जगह क्या करेंगे, पीई बाइंग करने की कोशिश करेंगे। ठीक है, पीई बाइंग करने की कोशिश करेंगे। ये हमको जब ही करना है जब मार्केट आपका तेज़ी के साथ ओपन होगा। ठीक है, तेज़ी के साथ ओपन हो गया तो हम फिर हमारे टारगेट क्या होगा, सत्रह छः सौ का पहला टारगेट। ठीक है, दूसरे टारगेट की अगर मैं बात करूँ सत्रह पाँच सौ का। अब देखिए जैसे कि मैं हमेशा आपको तीन टारगेट देता हूँ, एक, दो और तीन, लेकिन आज मैं आपसे बोलना चाहूँगा कि इस जगह जो सत्रह पाँच सौ का जो लेवल है उस पर आप फिफ्टी परसेंट प्रॉफिट बुकिंग कर लीजिए। क्यों कर लीजिए? क्योंकि मार्केट का जो सपोर्ट है, देखिए ये वाला सपोर्ट है, ठीक है, हमने इसी सपोर्ट पे पहले भी बाइंग करने की राय दी थी। जब मार्केट इस पर सपोर्ट लेगा तो हमको एक फिर से नीचे की साइड अपॉर्चुनिटी मिलेगी बाइंग करने की। लेकिन अगर ये इस सपोर्ट को तोड़ देता है, इस सपोर्ट को तोड़ देता है, यानी अगर मैं कुल मिला के बात करूं कि इस जगह हमको रिव्यू करना है मार्केट को, ठीक है, मार्केट को रिव्यू करना है कि ये सत्रह पाँच सौ को नीचे क्रॉस कर रहा है या इसको सपोर्ट ले रहा है। अगर ये क्रॉस कर देता है तो फिर आपको एक और टारगेट देखने को मिलेगा सत्रह चार सौ का। ठीक है, तो पूरी जो कहानी है वो सत्रह सत्रह सात सौ से लेके आपकी सत्रह पाँच सौ तक इस लेवल के आसपास की कहानी है। और ये मैंने आपको बता दिया कि पीई क्यों बाइंग करना चाहिए आपको। अब चलिए आगे नेक्स्ट लेवल पे अपन चलते हैं। तो उसके यहाँ पे देखिए मैं आपको बताता हूँ कि हमको ऑप्शन चेन जरूर देखना चाहिए। एक्सपायरी के पहले दिन हमको ऑप्शन चेन देखना चाहिए और एक्सपायरी के बाद भी हमको देखना चाहिए। ये दो दिन काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं ऑप्शन चेन देखने के लिए। ऐसा क्यों? क्योंकि यहाँ पे हमको पता चलता है कि भाई जो ट्रेडर है वो क्या करके गए हैं, उनको क्या लगता है सोमवार को कैसा मार्केट ओपन हो सकता है, या उनको ए, उन्होंने क्या होल्ड किया है, वो क्यों होल्ड करके गए हैं। जिस सभी सवाल आपको इस जगह देखने को मिलते हैं। तो सबसे पहले तो अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे देखिए आपको क्या दिखाई दे रहा है कि आपको देखने को मिलेगा सत्रह हज़ार छः सौ ये वाला जो लेवल है। इस जगह देखिए अगर आप देखोगे तो आपको यहाँ पे अगर मैं टोटल ट्रेड बात करूँ, वैसे देखिए सत्तर हज़ार आपको ओ आई देखने को मिलेगा और उसी में अगर मैं चेंजिंग की बात करूं तो चेंजिंग आपको कितनी दिखाई दे रही है, चेंजिंग आपको सत्ताईस हज़ार दो सौ पच्चीस की चेंजिंग दिखाई दे रही है। यानी इस जगह लोगों ने क्या सोचा है कि भाई हाँ भाई इतना तो आ सकता है या इसके नीचे भी जा सकता है, ठीक है। उसके बाद अगर मैं बात करूं, जो मैं आपको बता रहा था कि आपको देखिए जो सत्रह पाँच सौ का लेवल है उस पर नज़र रखना चाहिए। सत्रह पाँच सौ आपका एक सपोर्ट है। देखिए सत्रह पाँच सौ मैं अगर आपको सिंपल भाषा में बात करूँ, सत्रह पाँच सौ एक गेट है, ठीक है। उस गेट पे बाज़ार आएगा, टक टक करेगा, फिर ऊपर लौट जाएगा, फिर ऊपर से एक सेलिंग आएगी, फिर बाज़ार नीचे आएगा, टक टक करेगा। अगर बाज़ार इसको नीचे की साइड क्रॉस कर देता है, जो कि अभी मैंने आपको बताया सत्रह पाँच सौ को क्रॉस करता है, जब भी आपको गिरावट नई देखने को मिलेगी, यानी जो न्यू गिरावट आपको देखने को मिलेगी वो आपको सत्रह पाँच सौ के नीचे देखने को मिलेगी, ठीक है। अब आप यहाँ पे देखिए कि देखिए नौ हज़ार के समथिंग तो आपकी चेंजिंग हुई है इस लेवल पे, और आप देखिए कि सत्तर हज़ार से भी ज़्यादा देखिए इस जगह ओ आई आपको देखने को मिल जाता है। अब उसी जगह अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे देखिए हम पुट की बात कर लेते हैं, इस जगह कॉल की बात कर लेते हैं। तो कॉल में देखिए क्या दिखाई दे रहा है। कॉल में जैसे कि मैंने आपको बताया था कि ऊपर की साइड जो रजिस्टेंस है वो सत्रह सात सौ का है, ये हमने चार्ट देख के बताया था। और यहाँ पे भी देखिए अगर आप देखोगे तो वही लेवल आपको दिखाई दे रहा है। अब आप सोचिए, आपने इस जगह सत्रह सात सौ पे कुछ बाइंग किया है, ठीक है। आप सोचिए, मैं आपको बता रहा हूँ, आपने सत्रह सत्रह सात सौ, सत्रह सात सौ पे आपने इस जगह कॉल बाइंग किया है, ठीक है। कॉल बाइंग किया है आपने सत्रह सात सौ पे, मार्केट आपका ऊपर की साइड ओपन हो गया, यानी तेज़ी के साथ आपका ओपन हो गया। तो एक बार आपके मन में सवाल ज़रूर आएगा कि हाँ भाई मेरा जो लॉस हो रहा था, देखिए अभी तो लॉस हो ही रहा है ना, यहाँ पे आप देखिए मार्केट कहाँ बंद हुआ है आपका, इस जगह सत्रह छः सौ के आसपास बंद हुआ है। तो मार्केट में अभी तो लॉस हो रहा है, ये पूरा आपको क्या दिखाई दे रहा है, ये पूरा अगर आप देखोगे तो ये लॉस ही तो दिखाई दे रहा है, ये लोगों को लॉस हो रहा है इस जगह। तो अगर मार्केट ऊपर की साइड ओपन होता है और यहाँ पर सत्रह सात सौ के आसपास, तो जो लोग हैं वो कहीं ना कहीं सोचेंगे कि हाँ भाई जितना मुझे लॉस हो रहा है वो लॉस प्रॉफिट में बदल चुका है, तो मैं इस जगह बुक करना पसंद करूँगा, फिर मार्केट मुझे मौका देगा तो फिर मैं मार्केट में अपॉर्चुनिटी देखूंगा। तो मार्केट अगर आपका देखिए इस जगह नौ पंद्रह पे अगर आपका मार्केट ओपन तेज़ी के साथ हो भी जाता है तो आपको सीई बाइंग नहीं करना है, क्योंकि फिर वो रिस्की है। जो लोग इस जगह पहले से बाइंग करके गए हैं वो खुद फंसे हुए हैं, ठीक है। तो जो फंसे हुए हैं वो पहले निकलेंगे ना, तो जैसे ही वो निकलेंगे तो फिर मार्केट आपको एक और अपॉर्चुनिटी देगा, और जो मैंने आपको पीई बताया है उसमें एक अच्छा प्रॉफिट देखने को मिल सकता है, ठीक है। ये चीज़ों को आप बिल्कुल अच्छे से समझ चुके हो। लेकिन अब सवाल आता है कि चलिए वो तो बात ठीक है, लेकिन अब मुझे इस जगह जो अगर मैंने पीई बाइंग किया, अब मुझे इस जगह नीचे गिरावट, कहाँ नई गिरावट देखने को मिल सकती है, नई गिरावट के साथ कहाँ काम हो सकता है, तो उसके बारे में देखिए मैं आपको समझाता हूँ। जैसे कि मैंने आपको कई बार बताया है कि जो आपका सपोर्ट है वो आने वाला क्या हो जाता है, रजिस्टेंट हो जाता है। जैसे कि अगर आप देखोगे तो ये आपका क्या था, ये आपका क्या था, सपोर्ट था। यहाँ पे देखिए मार्केट ने इस जगह सपोर्ट लिया, ये सपोर्ट लिया, ये सपोर्ट लिया, ये सपोर्ट लिया, यानी मार्केट इस जगह कंटिन्यू सपोर्ट के साथ काम कर रहा है। अब ये आपका क्या हो चुका है, ये आपका रजिस्टेंट हो चुका है, ये रजिस्टेंट हो चुका है। आपको एक बात और ध्यान देना है कि इसमें एक गैप बना हुआ है, वो उस गैप को बाजार ऊपर फिल करने जा सकता है, इसलिए मैंने आपको एक रजिस्टेंट के लिए इस जगह बता के रखा है सत्रह सात सौ के आसपास वहाँ पे एक रजिस्टेंट है। अगर बाजार वहाँ पर रुकता है तो ठीक है, अगर सत्रह सत्रह सात सौ को पार करता है जब भी न्यू तेज़ी देखने को मिलेगी। और नीचे की साइड इसका लो, जो आपको लो दिखाई दे रहा है, ये आपको देखिए सत्रह फोर एट सेवन के आसपास ये आपका लो है, ठीक है। इस लो के नीचे अगर जाता है तो फिर मार्केट में आपको एक गिरावट देखने को मिल सकती है। तो यानी हमको अब जो सेलिंग करना है वो इसके लो के नीचे सेलिंग करना है, ठीक है। अगर इसका लो नीचे क्रॉस हो जाता है, देखिए मार्केट ऊपर गया, फिर नीचे एक बेस बनाया जहाँ पे मार्केट रुका, बेस बना के फिर एक बाउंस बैक दिया, फिर मार्केट एक जगह बेस बनाएगा और फिर उसके बाद अगर ये इसको क्रॉस कर देता है, यानी इस लेवल को क्रॉस कर देता है, मैं इसको रेड कलर से कर देता हूँ, देखिए इसको क्रॉस कर देता है नीचे की साइड, तो फिर हमको न्यू गिरावट आपको देखने को मिलेगी। और जो न्यू गिरावट हो सकती है वो उसके लेवल क्या हो सकता है वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहला लेवल होगा सत्रह तीन सौ एट्टी फाइव के आसपास, और दूसरा लेवल जो आपको देखने को मिलेगा one seven two nine zero का आपका ये, यानी अगर मैं बात करूँ तो दो दो लेवल ही मैं आपको दे रहा हूँ, ठीक है। तीसरा लेवल अभी निकल नहीं रहा है और मार्केट में देखिए जो मार्केट जो बताता है ना उसी हिसाब से काम करना चाहिए। अगर आप अपना ज़्यादा दिमाग लगाओगे तो पैसा नहीं बनेगा। लेवल को देख के काम कीजिए कि भाई जो रजिस्टेंस है वो सपोर्ट आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है, सिंपल सी बात। अगर न्यू तेज़ी आएगी तो सत्रह सात सौ के ऊपर ही आएगी और वो चीज़ मैं आपको Telegram चैनल पे बता ही दूंगा। बाकी देखिए वीडियो कैसी लगी जी ज़रूर मुझे बताइए। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, हमारे Telegram चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और इस जगह देखिए मैंने निफ्टी बैंक निफ्टी का वीडियो पब्लिश कर दिया, उसको जाके आप देख सकते हो। जय हिंद, वंदे मातरम।